ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। सवाल आखिर कोरोना पर उठाना लाजिम है। मरीज घटते जा रहे हैं, मरने वालों की भी तादाद घट रही है, पर बिहार चुनाव के मद्देनजर कहीं तो सवाल जरूर उठता है कि क्या वाकई कोरोना से ही लोग मर रहे थे या कहीं डर खौफ ने तो इन्हें नहीं मारा। जब वजीर आजम कहते हैं कि कोरोना खत्म नहीं हुआ, मरीज और भी बढ़ सकते हैं, तो खुद हजारों की भीड़ क्यों इकट्ठा कर रहे हैं? क्या सियासतदानों के लिए कोरोना नहीं रहता? आज भी कई जगहों पर सैनिटाइजेशन किया जाता है, मास्क के बगैर दाखिला नहीं दिया जा रहा। पर बिहार चुनाव में लोग बिना किसी मास्क के, बिना किसी सैनिटाइजर के हजारों की भीड़ में इकट्ठा हो रहे हैं और वजीर आजम मोदी आवाम से मुखातिब हो रहे हैं। वैसे देखा जाए तो एनडीए से भी ज्यादा भीड़ तेजस्वी यादव की रैलियों में दिखाई दे रही है, पर जो भी भीड़ सब तरफ दिखाई दे रही है और कहीं पर भी कोरोना का असर दिखाई नहीं दे रहा, इसका क्या मतलब समझा जाए? कुछ लोगों ने इस भीड़ पर ही शक करते हुए कहा कि क्या वाकई कोरोना था या आलमी साजिश का हिस्सा भारत बन गया था, जिसमें भारत को काफी नुकसान भी उठाना पड़ा, यहां तक कि मईशत पूरी तरह से खत्म हुई। भारत जैसे गरीब मुल्क को लॉकडाउन की जल्दबाजी नहीं करनी थी, ऐसा भी इल्मी दानिश्वरों का कहना है। खैर, पर क्या कोरोना इतना बड़ा था जितना इसे पेश किया गया है? ऐसा दोबारा इस आलमी वबा पर सवाल बिहार चुनाव के मद्देनजर उठाए जा रहे हैं। अब चुनाव के लिए कुछ ना मौजू रहा तो भाजपा गठबंधन ने कोरोना वैक्सीन मुफ्त देने का वादा किया जा रहा है। अब कोरोना वैक्सीन पर भी राजनीति यानी सियासत भारत में खेली जाती है। इससे बढ़कर इस मुल्क की बदनसीबी क्या हो सकती है? हम मुफ्त में वैक्सीन देंगे, इसलिए आपको भाजपा गठबंधन को ही वोट देना होगा, यह नारा अब बिहार चुनाव में लगाया जा रहा है। इसी तरह चुनाव के चलते कैसे धोखा फरेब भी किया गया और किया जा रहा है, इसकी मिसाल हम अमेरिका के तौर पर भी ले सकते हैं। इसके लिए वजीर आजम की नाकाम सियासत भी देखी जा सकती है। वैसे तो वजीर आजम अपने आप को दुनिया का ताकतवर शख्स कहने वाले ट्रंप के बहुत करीबी या खुद समझते हैं, पर गोरी चमड़ी के लोग हमेशा धोखे से काम करते हैं। इसका तजुर्बा एक बार फिर ट्रंप ने करवाया। पाकिस्तान जो भारत का दुश्मन है, एक जमाने से दुश्मनी कर रहा है, पाकिस्तान की हिमायत में बयानबाजी करते हुए अमेरिका ने कहा कि उस उसामा बिन लादेन का खात्मा फर्जी था, लिहाजा पाकिस्तान को इस मामले में क्लीन चिट दी गई। वहीं ट्रंप ने अपने चुनावी इजलास में भारत पर तंज कसते हुए कहा कि भारत की हवा में बहुत गंदगी है। बाइडन और ट्रंप के दरमियान अमेरिका में चुनाव मैदान लगा हुआ है और ट्रंप जहां कहीं भी मौका मिलता है भारत पर तंज कसते नजर आते। आखिर भारत का करीबी है कौन? और मोदी साहब ने हजारों करोड़ खर्च करके जो विदेश सफर किया, इसके नतीजे कहां हैं? यह सच्चाई अंधभक्तों को कबूल करने में काफी दिक्कत होगी कि आज भारत का कोई भी करीबी नहीं है, यहां तक कि छोटे मुल्क भी भारत से दूर है। कहने का मतलब यह है कि मोदी सरकार चुनाव में किस मुद्दे पर अपना पक्ष रखना चाहते हैं, इसी कश्मकश में है। कोरोना की वैक्सीन पर चुनाव नहीं जीता जा सकता। वहीं विपक्ष ने एक बार फिर चीन के मसले पर सवाल पूछा कि क्या चीनी फौज भारत के सरहदों से बाहर गई है? महंगाई, बेरोजगारी पर सवाल उठाए जा रहे हैं, पर भाजपा गठबंधन कोरोना पर ही यह चुनाव जीतना चाहता है। इससे बड़ा मजाक और क्या हो सकता है? चुनावी इजलासों में हारेगा कोरोना जीतेगा बिहार के बड़े पोस्टर्स लगाए गए हैं, जिस पर वजीर आजम नरेंद्र दामोदर दास मोदी की तस्वीर लगाई गई है। यह भी कहा जा रहा है कि जानबूझकर कोरोना को हुकूमत की जानिब से बढ़ाया घटाया जा रहा है। अब जब कोरोना का खतरा टला नहीं कि मन की बात वजीर आजम करते तो रहते हैं, फिर हजारों की भीड़ आवाम में वो किससे मुखातिब हो रहे हैं, किस अखलाक की बुनियाद पर यह दावा करते हैं कि अभी तक जो है कोरोना नहीं गया और आप आवाम से मुखातिब हो रहे हैं? क्या चुनाव आए इसलिए तो कोरोना चला तो नहीं गया? इन्हीं चुनावी इजलासों में सुशील कुमार मोदी को कोरोना पॉजिटिव होने की भी बात मीडिया में कही गई। जब सुशील कुमार मोदी बड़े सियासी दिग्गज नेता, जहां तक आम लोगों का पहुंचना आसान नहीं रहता, कई बार सैनिटाइजेशन किया जाता है, कई बार कोरोना टेस्ट लिए जाते हैं। जब इन्हें कोरोना होने की बात कही जा रही है तो फिर आम आवाम की जान को क्या जोखिम में डाला जा रहा है और हजारों की भीड़ से क्या कोरोना इन्फेक्शन नहीं बढ़ेगा? यह दोहरी बातें क्यों? अब भाजपा नीतीश की तमाम बातों से लोग उग चुके हैं, लिहाजा कोरोना को ही बिहार का चुनावी मुद्दा बनाया गया। इससे पहले पॉजिटिव मरीजों की तादाद को घटाया गया ताकि कह सके कि कोरोना का खात्मा किसी ने नहीं बल्कि भाजपा गठबंधन ने ही किया है और तुम्हारी जान बचाई है, जिसके बदले में वोट भाजपा गठबंधन को ही देना होगा। पर मौजूदा सियासी सरगर्मियां जो बिहार में जारी हैं, जिससे भाजपा गठबंधन के खेमे में मायूसी दिखाई दे रही है, क्योंकि तेजस्वी यादव के इजलासों में भारी भीड़ इकट्ठा हो रही है जो मोदी के इजलास में नजर नहीं आ रही। यह बात और है कि भाजपा बाद में खरीद फरोख्त के साथ हुकूमत बनाती है। कन्हैया कुमार भी कोई मौका प्रधानमंत्री पर करने से नहीं चूकते। इन्होंने बढ़ती दाढ़ी और मोदी का गोरा होता चेहरे पर तंज करते हुए कहा कि मोदी जी 18 घंटे काम करने की बात करते हैं, पर मोदी जी को मालूम नहीं कि 18 घंटे काम करने के बाद चेहरा काला हो जाता है, गोरा नहीं। इसका मतलब यह है कि प्रधानमंत्री झूठ बोल रहा है और झूठ बोलना प्रधानमंत्री की फितरत है। अब देश को तो डुबो दिया, फकीर झोला उठाकर भाग जाने वाला, ऐसा भी इन्होंने कहा। पर भारत के चुनाव का यह गिरता मियारी कह सकते हैं कि कोरोना जैसे आलमी वबा पर भी चुनाव लड़ा जा रहा है, जिस पर अवाम को शक होता जा रहा है कि क्या वाकई कोरोना आलमी वबा है? अगर है तो बेखौफ चुनावी रैलियों में क्यों हज़ारों की भीड़ इकट्ठा की जा रही है? बच्चे स्कूल जाने से कोई एक हाथ पॉजिटिव बच्चा पूरे स्कूल को कहीं पॉजिटिव ना कर दे, इसका बहाना बनाकर अब तक स्कूलों को शुरू नहीं किया गया। मन की बात के जरिए सोशल डिस्टेंसिंग पर बयानबाजी तो खूब प्रधानमंत्री करते रहते हैं और खुद ही भीड़ में चुनावी इजलास के जरिए वोट मांगे जाते हैं। कोरोना को चुनावी मुद्दा बनाना कहीं तो गड़बड़ होने का शक जरूर दिल में पैदा होता है। अब देखना है कि इसकी सच्चाई कब बाहर आती है। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।